गुद मॉर्निंग फ्रेंग्स कारेंसी डेली एनलेसिस पे आप सभी का स्वागत है आज है 22nd of February 2023 मार्केट इस वेटिंग फॉर FMC मिनिट्स जो आज इविनिंग में रिलीज होने वाले हैं आए देख लेते के प्राइस सेक्षन की हिसाब से क्या-क्या एक्टिविटीज हो रहा है सो डॉलर इंडेक्स अभी है 104.11 यहां पर हम अगर क्यारफुली देखेंगे तो इटेज मेड हायर हाय हायर लूग क्या यह आने वाले दिनों में इसको बरकरार रखने वाला है पहले हम देखते हैं के डेली आरेस है डेली आरेस है जो है आपका 60 पे है सो यहां पर क्या रिजिस्टेंस लेके बापस नीचे के तरफ आएगा या ब्रेक आउट करके ऊपर के तरफ जाएगा अगर नीचे के तरफ आता है अफटा टेकिंग डर रिजिस्टेंस इन सच केस थोरह सा कॉंसोलीडेशन हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं अगर ब्रेक आउट करके ऊपर के तरफ जाता है तो इमेडियेट जो रिजिस्टेंस होगा अपका 105.25 से 105.75 के बीच में इमेडियेट मेजर रिजिस्टेंस एक्टेंस एक्टाइब डार रूपी साइवेस कॉंसलिडेशन बरकरार है जब तक ये 82.40 on the lower side and 83 83 10 on the higher side breakout नहीं करता है prices are expected to consolidate here only but be careful why जितना जादा consolidation उतना ही जादा आपका breakout का probabilities होगा we need to wait and watch carefully कि कब ये either side breakout करता है क्या ये उपर के तरफ breakout करता है या नीचे के तरफ breakdown करता है ये हमें carefully monitor करना परेगा एक जबर्दस ब्रेक आउट हम expect करेंगे लेकिन उसके लिए हमें इंतेजार करना जी बीप डॉलर पे from bottom level bounce back किया है अभी ये 1.2116 डैदमीन केस जैसे कि हमारा expectation था कि ये थोरा से bounce back करेगा उपर के तरफ उपर के तरफ bounce back करने के बाद ये center wind में आके रुका है क्या ही यहां पर resistance लेकिन बापस नीचे के तरफ आएगा and breaking down the recent swing low that is at 1.1915 इसको break out break down करेगा या उपर के तरफ जाने का प्रयास करेगा ये हमें आने वाले दिनों में देखना पड़ेगा similarly GBP INR भी नीचे के तरफ से ऊपर आया है and immediate जो resistance हमारा है वो है 101.50 से 101.70 and the lower side immediate support जो हो सकता है वो है 98.75 से 99.00 euro dollar में थोरा सा weakness दिख रहा है in comparison to GBP dollar GBP dollar में bounce back bottom level से लेकिन euro dollar पे नीचे के bottom के तरफ ही consolidate कर रहा है that being the case हमें देखना है कि क्या ये जो आपका 17th February का low है पीन बार एक बनाया हुआ उसका low के नीचे चला जाता है या नहीं in the meantime देखने वाला बात है RSI taking trying to take support at 60 क्या ये trying to take support at 40 that being the case क्या ये 40 में support लेता है या नीचे के तरफ continue करता है ये हमें देखना पड़ेगा euro iron पे भी weakness बरकरार है RSI wise ये sideways पे है तो दोनों side में room है as far as the RSI is concerned so rupee euro iron वाला जो rupee part है क्या ये नीचे के तरफ आपका 87.25 से 87.50 के तरफ जाता है या आपका 89 से 89.25 के तरफ जाता है ये हमें आने वाले दिनों में देखना परेगा dollar yen कल एक अच्छा खासा bounce back देखा गया and it traded high of 135.22 thereby baking the resistance जो था आपका 134.25 का जो resistance है उसको break out करको उपर में अच्छा खासा close दिया है but क्या ये FMC minutes के बाद continue करेगा higher move if so immediate जो resistance होगा ये होगा आपका 138, 138.25 के तरफ अगर बापस नीचे के तरफ आता है it may face the support at 131.00 से 131.25 yen iron पे weakness बरकेदार है so अभी हमें थोरा सा अप्तिक में sell करने के लिए opportunity ढूनना चाहिए something like this ऐसा अगर होगा तो हम अच्छा खासा एक sell of expect कर सकते है dollar can be में ये जो immediate resistance था 135, 135.25 उसके उपर जाके price बैठा हुआ है लेकिन RSI अभी भी 60 के पास है so क्या ये 60 को breakout करके ऊपर जाता है यहाँ पे resistance लेकिए बापस range के अंदर में आ जाएगा यह हमें देखना पड़ीगा Aussie dollar पे अपका है weakness बरकरार है 17th February का जो pin बारे उसके low के नीचे एक अच्छा खासा sell of हम देख सकते है in the meantime RSI is heading towards 40 so यहाँ पे एक support RSI टंस में हो सकते है also price wise the low of the pin bar is expected to offer support ये dollar cnh में अच्छा खासा आप में देखा गया 6.89 अभी है it is heading towards अपका 6.93 के तरफ क्या है 6.93 या 6.98 के तरफ resistance लेगा यह हमें देखना पड़ेगा UK oil थोड़ा से softness है 82.55 but overall जो range 89 on the higher side and 79 on the lower series के बीच में ही अटका हुआ है it has to clear out either on the higher side or on the lower side before making a trended move US standard reserve में अच्छा खासा चलते है जो immediate resistance है resistance आपका जो था 3.9 उसको ब्रेक करके ऊपर चला गया है अभी है 3.9356 आज का FMC रहे minutes वहां पर जो consensus है या क्या guidelines है after the means means the means the आपका CPI data and other job data के बाद जो consensus है उसके ऊपर अलोग पात किया जाएगा so what they expect क्या आपका interest rate hike और फर्दर कितना तक कर सकते हैं या यहीं से pivot लेके नीचे के तरफ जाएगा so आज का रात का FMC rate decisions is very FMC minutes is very crucial so currency weekly daily analysis अभी के लिए इतना है आशा करता हूँ यह आपको अच्छा लगा होगा if so like कीजे comment कीजे फिसे प्लीच के और भाएगा जाएगा लगावच में याज़ाओ क Spaß doll store करी ही दूकर वा झाल मुध क्नक्सरा हो य्वर म impose भाइब जूवाह का य्वर